Students, welcome back to my channel. मैं shalinipandey और आज मैं आप लोगों के लिए ले आई हूँ ट्वेल्थ क्लास की केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आज मैं पढ़ाऊंगी आप लोगों को चैप्टर टेन हैलोएल्केन्स तथा हेलोएरीन्स। ठीक है, सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि हैलोएल्केन्स और हेलोएरीन्स जो है उसका परिचय क्या है, वो क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम हैलोएल्केन। हैलोएल्केन नाम से ही स्पष्ट है, हेलो हेलो का मतलब होता है हैलोजन परमाणु। हेलो का यहाँ पर मतलब है हैलोजन परमाणु या हैलोजन तत्व। हमें पता है कि आवर्त सारणी में हैलोजन को सत्रहवें समूह में रखा गया है। इसमें फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन आते हैं। स्टाटिन भी आता है, लेकिन स्टाटिन रेडियो एक्टिव हैलोजन है। तो यहाँ पर हम हैलोजन को इंडिकेट करेंगे एक्स से। हेलो को इंडिकेट किया जाता है एक्स से और यहाँ पर एक्स का यूज, एक्स की जगह पर यूज किया जाता है फ्लोरीन परमाणु, क्लोरीन परमाणु, आयोडीन, ब्रोमीन एंड आयोडीन। यहाँ पर इन तत्वों का यूज किया जाता है, ये हैलोजन तत्व कहलाते हैं। और यह एल्केन्स के, हमने इसके पहले वाली वीडियो में एल्केन क्या है इनके बारे में बताया हुआ था। तो एल्केन जो है, या हम कहें कि एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन के अगर हम एक हाइड्रोजन को हटा करके उसके स्थान पर हैलोजन परमाणु लाए तो जो यौगिक बनेगा उसको हम कहेंगे हैलोएल्केन्स। तो यहाँ पर हम देखते हैं, जैसे एल्केन में हमने आपको सीरीज बताई हुई थी methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane etcetera. तो अगर हम मेथेन की बात करें सी एच फोर, तो इस सी एच फोर का स्ट्रक्चर किस प्रकार से हम लिखेंगे? स्ट्रक्चर इस प्रकार से होगा, सी एच फोर मेथेन है। अब यह एक एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन भी है। अगर एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन के एक हाइड्रोजन को हटा करके, एक हाइड्रोजन अगर हम यहाँ से माइनस करें, हटा दें, तो हमारा बन जाता है एल्किल ग्रुप। इन सब की वीडियो मैंने पहले बनाई हुई थी। और उसके स्थान पर हम कोई भी हैलोजन ला दें, हैलोजन ला दें, हैलोजन में हम क्या ला सकते हैं? फ्लोरीन भी ला सकते हैं, क्लोरीन भी ला सकते हैं, ब्रोमीन या आयोडीन। यहाँ पर अटैच कर दें, उसकी जगह पे ला दें, प्रतिस्थापित कर दें, तो इस प्रकार से जो नया यौगिक बनेगा, अगर हम यक्स कहेंगे हैं तो यहाँ पर यक्स हटा करके यक्स ला दें, तो इस प्रकार जो नया यौगिक बनेगा उसको हम क्या कहेंगे? हैलोएल्केन्स। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो मेथेन है एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन है, इस एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन से अगर एक हाइड्रोजन को हटा करके उसके स्थान पर कोई दूसरा हैलोजन परमाणु आ जाए तो जो नया यौगिक बनेगा उसको हम यहाँ पर कहेंगे haloalkanes. Haloalkanes I U P A C नाम है। हैलोएल्केन्स का जनरल नाम यानी जो सामान्य नाम है उसको हम कहते हैं एल्किल हैलाइड।
एल्किल हैलाइड साधारण नाम है, इसी को हम आई यू पी ए सी में नाम देते हैं हैलोएल्केन। यहाँ पर हैलोएल्केन के रूप में क्या है, हेलो मेथेन, एक कार्बन है, मेथेन इसका मेन जनक था, उस मेथेन में से एक हाइड्रोजन को रिमूव करके हेलोजन परमाणु लाया गया तो ये हेलो मेथेन बन गया है। ठीक है, अगर हम एल्किल हैलाइड की बात करें तो ये हमारा मेथिल है, मेथिल हैलाइड बन जाता है। तो ये हेलो एल्केन है। ठीक है, अगर हम हेलो एरिन की चर्चा करें तो हेलो एरिन क्या है? कोई अगर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के बारे में भी मैंने पहली वाली वीडियो में बताया हुआ था। और हेलो एरिन जो है उसमें एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के अगर हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन परमाणु को हटा करके उसके स्थान पर कोई हेलोजन परमाणु लाए तो जो नया यौगिक बनेगा उसको हम कहेंगे हेलो एरिन। यहाँ पर एक हेलो एरिन को हम यहाँ पर देख लेते हैं। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन में बेंजीन के बारे में पहले चर्चा हो गई थी। बेंजीन जो होता है उसमें छह कार्बन परमाणु होते हैं और छह हाइड्रोजन परमाणु होते हैं। उसका अणुसूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स और सी सिक्स एच सिक्स को वास्तव में इस प्रकार से इंडिकेट किया जाता है। जो चार छह कार्बन परमाणु होते हैं ये सर्कल पे होते हैं, हेक्सागोन पे होते हैं और सभी कार्बन से एक एक हाइड्रोजन अटैच्ड होता है, जुड़ा हुआ होता है और कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड जैसा अरेंजमेंट होता है। ये है बेंजीन। अब इस बेंजीन, ये एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, इससे अगर हम एक हाइड्रोजन को हटा देते हैं, प्रतिस्थापित करते हैं और उसके स्थान पर कोई हेलोजन परमाणु हम लाते हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन, तो जहां का हाइड्रोजन हम हटाएंगे उसके स्थान पर हमको क्या रख देना है, एक्स रख देना है। तो इस प्रकार से जो यौगिक बनेगा हम बेंजीन को इस प्रकार से भी इंडिकेट कर सकते हैं। बेंजीन, अगर हमने इसके पहले स्ट्रक्चर बताया हुआ था, हमने कहा था कि जो कार्बनिक यौगिक होते हैं उस कार्बनिक यौगिक में इस प्रकार का रेखा सूत्र भी होता है, आबंध रेखा सूत्र। आबंध रेखा सूत्र में कार्बन और हाइड्रोजन को इंडिकेट नहीं किया जाता है, तो हम इसको आबंध रेखा सूत्र के रूप में इस प्रकार से भी बता सकते हैं। ये बेंजीन है और इस बेंजीन रिंग में जो हाइड्रोजन है उसको हटा करके उसके स्थान पर हम यक्स लाएंगे तो ये हमारा बन जाएगा हेलो एरीन।
हेलो एरिन भी एक आई यू पी ए सी नाम है और इसका जो साधारण नाम है वो है एरिल हैलाइड। एरिल हैलाइड ये साधारण नाम है एरिल हैलाइड और हेलो एरिन आई यू पी ए सी नाम है। ये है बेंजीन। तो यहाँ पर क्या बन गया, हेलो बेंजीन बन गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम हैलोएल्केन और हेलो एरिन क्या है, ये किस प्रकार से बनाए जाते हैं, इसको हमने यहाँ पर देखा। और फिर हम कुछ एग्जाम्पल लेते हैं कुछ हैलो एल्केन्स के, कुछ हेलो एरीन्स के। तो कुछ हम एग्जाम्पल लेते हैं हैलो एल्केन्स के। जैसे हम एग्जाम्पल ले रहे हैं C H three C L, methane के एक हाइड्रोजन को हटा करके उसके स्थान पर हमने सी एल लाया हुआ है। C two H five B R, ethane के एक हाइड्रोजन को हटा करके हमने यहाँ पर बी आर लाया हुआ है। C two H five I, इसके इसको हम किस प्रकार से पढ़ेंगे, जो हैलो एल्केन्स है उसको हम इस प्रकार से पढ़ते हैं। पहले हम हैलोजन नाम देते हैं, फिर उसके बाद तो जो जनक कार्बन होता है उसके एल्केन्स का नाम देते हैं। तो एक कार्बन परमाणु है, क्लोरीन है, तो हम कहेंगे क्लोरोमेथेन। मेथेन इसलिए क्योंकि इसका जनक मेथेन है, एक ही कार्बन है इसके पास, इसलिए इसका नाम हो जाएगा क्लोरोमेथेन। यहाँ पर नाम हो जाएगा ब्रोमो। बी आर को हम किस प्रकार से लेंगे, हेलो, है ना, तो उसी प्रकार से हम सी एल को लिखेंगे क्लोरो, बी आर को कहेंगे ब्रोमो, आई को कहेंगे आयोडो और एफ को कहेंगे फ्लुओरो, ठीक है। तो इसका नाम हो जाएगा ब्रोमो। अब इसमें दो कार्बन है, दो कार्बन वाला जो एल्केन होता है उसको हम एथेन कहते हैं, इसलिए इसका नाम हो जाएगा ब्रोमो एथेन। इसका नाम हो जाएगा, आई को पहले लिखेंगे क्योंकि हैलोजन को पहले लिखना है, आयोडो। आयोडो दो कार्बन वाला एल्केन हो गया एथेन। इसी प्रकार से अगर हम बात करें ए, ए हेलो एरिन के लिए, तो हेलो एरिन में जो सबसे सिंपल से कंपाउंड आएंगे वो हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा क्लोरोबेंजीन। क्लोरोबेंजीन। अब क्लोरोबेंजीन ये स्ट्रक्चर है इसका। अगर हम क्लोरोबेंजीन का अणुसूत्र जानना चाहते हैं तो C six H five C L, हम जानते हैं कि बेंजीन का जो अणुसूत्र होता है वो सी सिक्स एच सिक्स होता है। एक हाइड्रोजन को हटा दिया गया तो सी सिक्स एच फाइव बचा और एक सी एल आ गया, तो सी एल यहाँ पे ऐड कर देंगे तो हो जाएगा C six H five C L, ये अणुसूत्र हो जाएगा। उसी प्रकार से हम बेंजीन रिंग बना करके अगर बी आर ला दें तो हो जाएगा ब्रोमोबेंजीन।
इसका अणुसूत्र हो जाएगा C six H five B R और अगर हम आई ला दें तो हो जाएगा आयोडोबेंजीन और अणुसूत्र हो जाएगा C six H five I. तो यहाँ पर कुछ हम सिंपल एग्जांपल लेकर के चले हुए हैं कि किस प्रकार से हेलो एल्केन्स के अन्य एग्जांपल्स हो सकते हैं। जो हैलोएल्केन्स है उसका जो सामान्य सूत्र होता है उसको हम इस प्रकार से लिखते हैं आर एक्स. हैलोएल्केन का सामान्य सूत्र है ये सामान्य सूत्र इस प्रकार से लिखा जाता है are bond x या are x. Are यहाँ पर क्या है, एल्किल ग्रुप है और यक्स क्या है, हैलोजन है। जैसे हमने यहाँ पर देखा C H three alkyl group में मेथिल क्लोराइड, इसका दूसरा साधारण नाम इस प्रकार से हो सकता है methyl chloride, ethyl bromide, ethyl iodide. इस प्रकार से सामान्य सूत्र जो are x होता है उसको हम are x से इंडिकेट करते हैं हैलोएल्केन्स के लिए। हेलो एरीन्स की अगर हम बात करें तो एरिल के लिए ए आर एक्स से इंडिकेट किया जाता है और इसके लिए जो भी फार्मूला होगा उसके एरोमेटिक यौगिक को पहले यहाँ पर लिख देते हैं, हाइड्रोजन को हटा करके कोई हैलोजन डालते हैं। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा हैलोएल्केन और हेलो एरिन का परिचय देखा, किस किस प्रकार के यौगिक होते हैं उसके बारे में देखा। जो हैलोएल्केन्स और हेलो एरीन्स हैं वो हैलोजन युक्त कार्बनिक यौगिक होते हैं और यह प्रकृति में भी पाए जाते हैं और इनको मानव द्वारा संश्लेषित भी किया जाता है। इसका बहुत अधिक चिकित्सकीय उपयोग भी है। जैसे मान लीजिए कि क्लोरोफॉर्म एक हैलोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है और उसका उपयोग निश्चेतक के रूप में प्रयुक्त किया जाता था। उसी प्रकार से क्लोरमफेनिकॉल एक एंटीबायोटिक है, वह भी एक हैलोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है। अगर हम बात करें कि मलेरिया की एक दवा है क्लोरोक्वीन, यह भी एक प्रकार की हैलोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है। तो हम इसका बहुत अधिक उपयोग देखते हैं, इस कारण से इसको ट्वेल्थ क्लास की केमिस्ट्री में टेंथ चैप्टर में रखा गया है और आज इस वीडियो में इसके बारे में मैंने आपको परिचय बताया हुआ है। फिर इसके बाद अगली वीडियो में हैलोएल्केन्स और हेलो एरीन्स का वर्गीकरण किस प्रकार से करना है उसको हम अगली वाली वीडियो में बनाएंगे। तब आप इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, जिससे आपको वीडियो के बारे में जो हैलोएल्केन्स और हेलो एरीन्स है उसका परिचय अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो देख ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।